ओम शांति। कल्याणकारी हीरे तुल्य संगम युग पर अकाल तख्त अर्थात स्वीट होम में रहने वाले अकाल मूर्त बाप हम बच्चों को भक्ति की कर्मकांडों से छुड़ाकर, हमारे मूत पलीती कपड़ों को धोकर, हमें ऊंचे से ऊंचा ज्ञान देकर मुक्ति और जीवन मुक्ति का वर्षा देते हैं। आइए रिवाइज करते हैं आज के 16 मई 2022 के बाबा के महावाक्यों को। आज की मुरली के अनुसार गायन इस प्रकार है। सेकंड में जीवन मुक्ति, ईश्वर की गत मत न्यारी, यदा यदा ही धर्मस्य, मनुष्य से देवता किए, मूत पलीती कपड़ धोए, सतयुग आदि सत है भी सत होसी भी सत। संगम युग पर शिव बाबा आकर कौन से कर्तव्य करते हैं? शिवालय बनाते, गाइड बन ले जाते, राजयोग सिखलाते, माया के फंदे से छुड़ाते, पुरानी सृष्टि को नया बनाते, सुप्रीम टीचर बन नॉलेज देते, भक्ति मार्ग के झंझटों से छुड़ा देते, खास भारत आम सबको सदगति देते। क्या होने से क्या होता है? जब लड़ाई लगती है तो गेट खुलता है। पुरुषार्थ नहीं करेंगे तो स्वर्ग की राजाई नहीं मिलेगी। आत्मा पवित्र बनती है तो शरीर भी पवित्र मिलता है। सतयुग के बाद द्वापर में आते तो कला कमती हो जाती। अपने धर्म को भूलते हैं तो और और धर्मों में घुस जाते हैं। अपने को भाई बहन नहीं समझेंगे तो विकार में चले जाएंगे। बाबा मनुष्य तन में आते हैं तो प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा रचना रचते हैं। खान पान की परहेज नहीं रखेंगे तो जैसा अन्न वैसा मन हो जाता है। ईश्वरीय फैमिली का लॉ क्या है? भाई भाई होकर रहना। ब्राह्मण फैमिली का लॉ क्या है? भाई बहन होकर रहना। यह संगम युग कल्याणकारी युग कैसे है? इस समय बाप अपने बच्चों के सम्मुख आते हैं। इस समय बाप टीचर सतगुरु का पार्ट अभी चलता है। इस समय नरक को स्वर्ग बनाने वाली बाप की न्यारी मत को हम जानते और उस पर चलते हैं। हमारा संन्यास सतोप्रधान संन्यास कैसे है जिससे हम देवता बन जाते हैं? हम पवित्र बनते हैं, खान पान की परहेज रखते हैं, सिर्फ बाप और वर्षे को याद करते हैं, बुद्धि से इस पुरानी दुनिया को भूलते हैं।
हम कौन हैं? मीठे बच्चे, लाडले बच्चे, सिकीलधे बच्चे, ब्रह्मा की संतान, शिव बाबा के बच्चे, शिव बाबा की गायें, आपस में भाई बहन। विश्व सेवाधारी कौन है? सर्व को स्नेह एवं सहयोग देने और लेने वाला। हमें धारणा किन बातों की करनी है? अशरीरी बनने का अभ्यास करना है, देह अहंकार को छोड़ देही अभिमानी बनना है, बाप और वर्षे को याद कर पवित्र जरूर बनना है, ड्रामा को यथार्थ रीति समझकर पुरुषार्थ करना है, ड्रामा में होगा तो करेंगे ऐसा सोचकर पुरुषार्थहीन नहीं बनना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हम ब्राह्मणों का लक्ष्य है फरिश्ता सो देवता बनना, और देवता बनने से पूर्व हमें अपने घर परम धाम जाना है। उसके लिए तैयारी करें अशरीरी बनने की और देवी देवता घराने में जाने के लिए आत्मा का अभ्यास पक्का करते रहें और ड्रामा पर अटल निश्चय रख ड्रामा को यथार्थ समझकर अपने पुरुषार्थ को तीव्र करते जाएं। ओम शांति।